हर हर महादेव, देवों के देव महादेव जी के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता गौरा पार्वती के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गणपति ललनमा के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। माता पिता के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब गुरु भाई बहनों के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। सब देवी देवताओं के चरण में प्रणाम करती हूँ, मेरा प्रणाम स्वीकार हो। गुरु भाई बहन, मैं एक कथा सुनाने जा रही हूँ। इस कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए, आधी नहीं। आधी सुनने में शिव गुरु का अपमान होती है और कथा को पूरा सुनने में ज्ञान होती है, इसलिए कथा को पूरा सुनिए और रहस्य जानिए। हर हर महादेव, घर घर महादेव। गुरु भाई बहना, एक राजा थे, एक राजा थे और एक रानी थी। तो राजा साहब के चार पुत्र थे। चारों पुत्र बड़े बड़े हो चुके थे, चारों पुत्र शादीशुदा थे, चारों पुत्र के पत्नी बच चुकी थी, जहाँ तक के कि उनके दो पुत्र के बच्चे भी थे। तो चारों पुत्र आपस में बैठ बैठ के और बातें कर रहे थे कि भैया, पिताजी सब दिन जाते हैं जंगल में शिकार करने और हम लोग को पता भी नहीं है कि शिकार कैसे पिताजी करते हैं और हम लोग को कभी नहीं जाने देते हैं। भैया, क्यों ना पिताजी के बदले हम लोग चलेंगे, चारों भाई, चारों भाई मिलकर शिकार लाएंगे, चार में कोई ना कोई तो शिकार मार लेंगे, क्योंकि पिताजी किसी दिन लाते हैं और किसी दिन नहीं लाते हैं, और हम लोग तो जाएंगे तो चारों मिलकर शिकार कर ही लेंगे कोई ना कोई। चारों भाई बोले कि अच्छा बात है, हाँ ठीक कहते हो, चलो पिताजी के पास चलते हैं और पिताजी से बोलेंगे। जाके अपने पिता को बोला कि पिताजी, हम शिकार करने जाएंगे, आप तो सारा दिन शिकार करने जाते हैं, लेकिन आज हम जाएंगे शिकार करने चारों भाई। उसके पिता बोले तो कोई बात नहीं बेटा, इसमें क्या दिक्कत है, ये दुख की बात तो है नहीं, ये तो खुशी का बात है कि जो पुत्र अपने पिता के सर के बोझ ले लेता है वो वो पुत्र बड़ा हो जाता है। तो तुम लोग तो शिकार करने लायक हो, जाओ, कोई बात नहीं, अच्छा बात है, हमें भी बहुत अच्छा लगा ये बात सुनकर। चारों पुत्र अपने माता से, अपनी पत्नी से बोले कि भोजन बना दो रास्ते के लिए, हो सकता है कि शिकार करने के लिए हम लोग दूर चल जाएं और आज ना भी लौट पाएं, इसलिए भोजन बना दो। उनके पत्नी ने भोजन बना दिए। राजा के चारों पुत्र भोजन लेकर, पानी लेकर और घोड़े पर सवार होकर, ढाल तलवार लेकर, तीर कमान लेकर और निकल गए। निकल गए तो चलते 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 जंगल में पहुंच गए। जंगल में पहुंच गए तो शिकार के लिए इधर उधर चारों घूम रहे थे। चारों घूम रहे थे तो शिकार एक भी नहीं मिला था। चारों भाई इधर उधर घूम रहे थे तो देखे कि एक बकरी एक पेड़ के नीचे बंधी हुई है।
एक बकरी बंधी हुई है। तो ये जो भाई था वो सोचा कि क्यों ना इसी जगह एक बकरी है तो बकरी के पास हम एक अपना घोड़ा बांध दें और चारों भाई चल जाएंगे शिकार करने। तो वहाँ पर चारों भाई घोड़ा बांध दिया और शिकार करने के लिए जंगल में घूमने लगा। लेकिन एक भाई को बोला कि एक यहाँ पे बैठे रहो और तीन हम लोग जाते हैं। तो एक भाई बैठे रहा और तीन भाई जो था वो तीन भाई चला गया और चारों घोड़ा वहीं पे था। तो ये जो बकरी थी वो राक्षसनी थी, राक्षसनी सी थी, देखने में बकरी लग रही थी, बकरी का रूप धारण कर ली थी, लेकिन वो बकरी नहीं थी, वो बहुत भयंकर राक्षसनी थी। वो क्या की कि राक्षसनी बन के सबसे पहले तो ये जो भाई बैठा था उसको खा गया और एक घोड़ा का खा गया, एक घोड़ा का खा गया और फिर से बकरी बन गया। तो उन लोग तीनों भाई आए तो देख रहे हैं कि अरे एक घोड़ा भी नहीं है और मेरा भाई भी नहीं है, कहाँ चला गया आखिर, किधर गया होगा। आपस में बातें करने लगे कि अच्छा इधर उधर हो सकता है घूमने गया होगा, वो जाएगा तो कहाँ जाएगा, जंगल में वो भी चल गया होगा मारने को लिए, तो घोड़े से चल गया, हम लोग पैदल ही चल रहे हैं। वो क्या किए कि दूसरे भाई को बैठा दिए, बोले आप बैठिए यहाँ पे और हम लोग दो जाते हैं शिकार करने, इधर उधर एक भी तो मिला नहीं है, आधा दिन बीत चुका है। तो दो भाई चल गए और एक का वहाँ बैठा दिए और तीन घोड़ा रहा। तीन घोड़ा रहा तो इसको जाते ही फिर से राक्षसनी खा गई। फिर से राक्षसनी जब खा गई तो ये लोग पूरा घूमने गए और लौट कर आए तो देख रहे हैं कि शिकार भी नहीं मिला और एक भाई ये घोड़ा फिर से नहीं है। फिर से वो सोच रहे हैं कि अरे ये क्या हुआ, एक भाई जब उस वक्त न पता था ये फिर से लापता हो गया, कहाँ चला गया आखिर, ये भी चला गया है लगता है देखा देखी। अच्छा कोई बात नहीं, आप बैठिए यहाँ पे और हम जाते हैं शिकार करने को लिए। तो तीसरा भाई भी वहां पर बैठ गया और दो घोड़ा रहा। जब वो भाई चला गया तो इसको जाते ही थोड़ी ही दूर गया कि देख रहा है कि वो जो बकरिया थी वो राक्षसनी बन गई, राक्षसनी बन गई और राक्षसनी बन के और खड़े निगल गई इसको, इसका भाई का, और घोड़ा को भी मार डाली, घोड़ा को भी खाने लगी। अब ये चिल्ला के देखने लगा कि आखिर ये बकरी तो है नहीं, ये राक्षसनी है। अब वो बेचारा क्या किया कि डर से एक पेड़ पर चढ़ गया, एक पेड़ पर चढ़ गया। एक ही दिन में तीन भाई चार घोड़ा का खत्म कर दिया और इसको कहने लगा कि उतरो, तुम्हें भी हम खाएंगे, तुम्हें लौटने नहीं देंगे। ये बोला कि नहीं, हम पेड़ के नीचे नहीं उतरेंगे, क्यों ना अपना पेड़ पे प्राण ही दे दें, लेकिन पेड़ से नीचे हम नहीं उतरेंगे। ये बेचारा पेड़ के ऊपर ही बैठा रह गया, लेकिन नीचे नहीं आया। जब नीचे नहीं आया तो ये क्या की कि खूब सुंदर नारी के रूप धर ली, खूब सुंदर नारी, सोलह श्रृंगार कर ली, बत्तीस गहना पहन ली, मायावी सब, और पहन के और बैठ गई पेड़ के नीचे और पूरा चिल्ला चिल्ला के रोने लगी कि भाई कोई है तो जो मदद कर दो, मेरे पति जो हैं वो मुझे त्याग करना चाहते हैं, मैं शादीशुदा हूँ, कहाँ जाऊँगी, मेरा तो लगता है कि अब जीवन ही बेकार है, ये जंगल में ले आया है मुझे और मुझे मारना चाहता है, अब मैं क्या करूँ। पूरा कस कस के रोने लगी। इतना ही में एक दूसरे राज के राजा उसी जंगल में शिकार करने आए थे। शिकार करने आए थे तो इसको रोते सुनकर उसके पास चले गए और पास जाकर कहने लगे कि अरे आप क्यों रो रहे हैं इस सुनसान जंगल में, क्या हुआ है? वो कहते हैं आप नहीं जानते हैं महाराज, देखिए ये जो मेरे पति हैं ये पेड़ पर चढ़ के बैठ गए हैं और कहते हैं कि हम तुम्हें नहीं रखेंगे, मेरा जिंदगी बेकार है, अब भला मुझे कौन पूछेगा, बताइए। ये कहने लगे राजा कि भाई आप ऐसे क्यों करते हैं, ये आपकी पत्नी है, आपकी अर्धांगिनी है, आपके साथ जिंदगी जुड़ी हुई है इनका, तो आप इन्हें लेकर जाइए घर, आप क्यों पेड़ पर चढ़ के बैठ गए हैं। ये बेचारे हाथ जोड़कर कहने लगे कि राजा साहब ये कोई नारी नहीं है, ये राक्षसनी है, मेरा चार घोड़ा और तीन भाई का खा गया है, हम चार भाई थे, मेरे पिताजी और माताजी घर में राह देख रहे होंगे, मेरे जो घर में सब चारों का पत्नी है वो चारों का पत्नी राह देख रही होगी, बीवी बच्चे हैं मेरा, भैया राजा साहब हम इन्हें लेकर नहीं जाएंगे, ये कोई नारी नहीं है, इनके जाल में मत आइए। ये कहने लगी कि क्या कहूँ, आप नहीं जानते हैं, ये किसी तरह से मुझे त्याग करना चाहते हैं इसलिए ऐसा कर रहे हैं। वो क्या की राक्षसनी पूरा अपना मोह माया करने लगी, मोह माया करने लगी। राजा को दया आ गया, राजा को दया आ गया तो बोला कि क्या इन्हें हम अपना घर ले जा सकते हैं? बोले कि हाँ अपना घर ले जा सकते हैं, हमको उससे कोई तकलीफ नहीं है, ले जाइए, ये तो बहुत भारी राक्षसनी है, ले जाइएगा तब तो पता चलेगा राजा साहब, आपको अभी थोड़ी पता चलेगा। ये राजा क्या किए कि उसको हाथ धरने लगे, हाथ धरने लगे तो वो कहती है राजा साहब आपके घर हम किस हक से जाएंगे बताइए, आपकी पत्नी होगी, आपके बच्चे होंगे तो वो बोलेंगे कि आप इसे ले आए हैं, ये कौन है, तो आप क्या कहिएगा? बोले कि क्या कहेंगे, बोलेंगे कि ये वन में रो रही थी तो ले आए हैं। तो नहीं राजा साहब, आपके पत्नी बन के चलेंगे, क्या आप स्वीकार करेंगे मुझे पत्नी के रूप में? बोले कि हाँ, हम स्वीकार कर लेंगे। वो क्या की कि जो रसिनिया थी वो तो राक्षसिनी थी और आगे पीछे भी जानती थी, तो वो क्या की कि अपने पास से सिंदूर दी और बोली कि मेरा मांग में भर दीजिए, हम आपके पास साथ ऐसे नहीं जा सकते हैं। ये राजा जो था वो क्या किया, उसके मांग में सिंदूर भर दिया और भर के हाथ पकड़ के लेकर घोड़े पर बैठा के चला गया। घोड़े पर बैठा के चला गया और ले गया तो उसकी रानी कहने लगी कि आप दूसरा विवाह क्यों किए, क्या आपके घर में हम नहीं थे जो दूसरा विवाह किए हैं? वो बोले कि क्या कहूँ, ये जो थी ये जंगल में बैठकर रो रही थी तो मुझे माया लगा और इसको पति त्याग कर दिए थे तो हम लेकर चल आए हैं। आपको हम कोई तकलीफ नहीं होने देंगे और इससे ज़्यादा कई दुगना आपको प्यार देंगे, आप चिंता मत कीजिए। अपने माता से, अपने पिता से, अपने पत्नी से सबसे यही बात बताए, अपने प्रजा से सबसे यही बात कहें। सारा लोग मिलकर इसे स्वीकार लिए, स्वीकार लिए और बोले कि ठीक है, कोई बात नहीं, आप रखिए, इसमें मुझे दिक्कत नहीं होना चाहिए। बोले ठीक है। जिस दिन गई वो राक्षसनी घर में तो देखती है कि अरे हम तो बहुत बड़ा घर हाथ मार लिए हैं, इतना बड़ा राजा है कि इसका सौ से ज्यादा तो नौकर घर में है, दाई है, घोड़ा हाथी है, गाय बकरी है, सबको धीरे धीरे खाएंगे तो हमें तो बरसों में भी खत्म नहीं होगा। धीरे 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 एक एक करके खाएंगे, एगो का रोज खाएंगे। पहले नौकर से हाथ, पहले घोड़ा हाथी खाएंगे, नौकर को खाएंगे, तब राजा के देखा जाएगा। रा-, लास्ट में राजा को भी तो खा ही जाएंगे, राजा को भी तो नहीं छोड़ेंगे, खा पी के अपना वन में चल जाएंगे। ऐसा सोचकर राक्षसनी और मन में मुस्कुराती रही। राजा बोले क्या आप मेरे घर में खुश नहीं हैं? बोले नहीं राजा, आपके घर में नहीं खुश रहेंगे तो भला कहाँ हम खुश रह सकते हैं। आपके घर में इतने नौकर हैं, इतने दाई हैं, इतने घोड़ा है, इतने हाथी है, उसके पास तो कुछ था ही नहीं, हम आपके घर आकर बहुत खुश हैं। बोले ठीक है। वो जो राक्षसनी थी वो औरत बन के रहने लगी। रात होता तो राक्षसनी बन जाती और राजा के कमरा से निकल जाती। राजा अपने पहली पत्नी के पास समय देते, जो पहली पत्नी थी वो बेचारी गर्भवती थी, और ई राक्षसिनी रात में राक्षसिनी बन जाती और बन के और एक घोड़ा, कभी एक हाथी, कभी एक नौकर खा जाती। धीरे धीरे घर में उनका घोड़ा हाथी कमने लगा, नौकर घटने लगा। राजा को लगा कि कहाँ चला जाता है, कहाँ चला जाता है। एक दिन का बात है, उनका जो नौकर था वो देख लिया खाते, बेचारा डर से किसी से नहीं बताया, लेकिन अपने रानी से बोला, रानी साहब आपसे एक बात कहें? बोले कि क्या? बोले रानी साहब अपना जी जान बकस दीजिए तब हम कह सुनाएंगे। बोले ठीक है, आप कह दीजिए, हम किसी को नहीं कहेंगे और नहीं आपका कोई दंड मिलेगा, आप कह दीजिए। बोले रानी साहब ये कोई रानी नहीं है, ये राक्षसिनी है। प्रतिदिन एक हाथी का या एक घोड़े का या एक गाय का या एक भैंस का या एक नौकर का प्रतिदिन भोजन करती है, हम अपने आंखों से देखे हैं। बोले अच्छा कोई बात नहीं, हम भी देखेंगे, हम लोग दोनों जाग कर देखेंगे और इसे घर से निकलवा देंगे। बोले हाँ रानी साहब इसे निकलवा दीजिए और नहीं तो सबको ये खा जाएगा। बोले ठीक है। ये क्या किया रानी, क्या किए रानी और नौकर दोनों मिलकर रात को देखने लगे। देखने लगे तो ये रानी जो थी, दूसरी रानी, वो कमरा से निकल के और बहुत भयंकर राक्षसिनी बन गई और राक्षसिनी बन के और आई और आकर और एक घोड़े के खाकर और अंदर चली गई। अंदर चली गई, फिर से खा पी के मुंह पोंछ ली और अपना चल दी अंदर। ये देखी से जाके और कहने लगी कि अरे तू एक राक्षसिनी हो, मेरे घर से निकल जाना, मेरे घर में मत रहना, हम राजा से बोल देंगे। ये क्या किया कि राजा के पहले ही जाके और चरण में लिपट के और रोने लगी, राजा साहब आपकी पत्नी हमको मारना चाहती है, क्या आप क्या कहते हैं राजा साहब? वो कहती है कि ये राक्षसिनी है, क्या हम राक्षसिनी हैं? वो बोले नहीं, आप तो रानी हैं, आपको हम राक्षसिनी कैसे कह सकते हैं? तो राजा साहब वो हमें तलवार से काटने के लिए जा रही थी, हम अपना जान बचा के आए हैं। बोले राजा कि ठीक है, कोई बात नहीं, आप टेंशन मत लीजिए, चिंता मत कीजिए, उनकी बात नहीं मानेंगे। ये जो रसीनिया थी वो बोली कि राजा साहब अपने पत्नी को, उस पहली पत्नी को रखिए या मुझे, एक ही रहेंगे, दो नहीं, एक राजा के दो रानी कैसा, एक रानी रहेंगे। राजा बोला नहीं आपको रखेंगे, उसको कैसे रख सकते हैं। वो जो पहली वाली रानी थी वो राजा के पास आई अब इसकी करतूतवें बताने लगी। राजा नहीं माने, राजा नहीं माने। नौकर जो थे वो बोले कि ठीक है राजा साहब, हमें छुट्टी चाहिए आपके घर से कुछ दिन के लिए। बोले ठीक है चला जाओ। वो जो नौकर था बहुत सारे नौकर को कान में दे दिया आवाज़ कि ये जो दूसरी रानी है वो राजसिनी है, हम लोग इस छुट्टी मांग के और राजा के घर से चलो। बहुत सारे नौकर और दासी जो थी वो छुट्टी ले लिए और छुट्टी लेकर राजा के घर से चल दिए। रानी के जाते ही घर, ये जो पहली रानी थी उसको राजा घर से निकाल दिए, हाथ पकड़ के कि तू मेरे घर से चले जाओ।
और रानी को निकलते ही जो दासी थी और नौकर थे वो सब इनका घर त्याग दिए। सब जो इनके घर में रह रहे थे वो सारी लोग त्याग दिए, त्याग कर चल दिए। ये जो रसीनिया थी तो घोड़ा हाथी बच गया, कुछ नौकर भी रह रहे थे, घोड़ा हाथी बच गया। धीरे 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 करके अपना घोड़ा हाथी खाते रह गई, खाते रह गई। ये बेचारी जंगल चल गई, जंगल चल गई, निकल के अपना मैके नहीं गई और जंगल में जाके लकड़ी बीन के तोड़ के और एक झोपड़ी लगाई, एक झोपड़ी लगाई और झोपड़ी में रहने लगी। झोपड़ी में रहने लगी और प्रतिदिन थोड़ी सी लकड़ी तोड़ती थी और बाजार ले जाकर बेचती थी और अपना गुजारा करती थी। प्रतिदिन इसका यही काम था। गुरु भाई बहन धीरे धीरे समय आने पर ये बेचारी गर्भवती थी तो इसका लड़का पैदा लिया। लड़का पैदा लिया तो बेचारी अपने लड़का को, बालक को पोसने पालने लगी। जो रूखी सूखी अपने खाती थी, अपने बच्चे को दूध पिलाती थी। और जब बच्चा बड़ा हो गया तो ये बेचारी लकड़ी जैसे प्रति हर समय बेचती थी, पहले की तरह वो लकड़ी बेचते रही, बच्चे को गोद में ले लेती थी और माथे पे लकड़ी और बाजार ले जाकर बेच देती थी और उसी से परवरिश किया करती थी। धीरे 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 बच्चा बड़ा हो गया। बच्चा बड़ा हो गया तो बड़ा हो जाने के बाद ये बेचारी खेलने के लिए क्या करती थी कि उसको घोड़ा और हाथी बना दिया था, लकड़ी के घोड़ा हाथी बना दिया था। और ये जो बच्चा था वो बच्चा बहुत दूर खेलने चला जाता था, बहुत दूर। धीरे धीरे खेलते खेलते बड़ा होते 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 जब बच्चा बारह वर्ष के हो गया तो माँ माँ लकड़ी बेचने जाती तो ये बच्चा घर में नहीं रह पाता था, झोपड़ी में बहुत दूर चलाता था अपने घोड़ा हाथी के साथ राजा के पास, राजा के तालाब में ऐसे करके आ जाती थी और आके और खेलती थी, खेलता था। जो लड़का था वो खेलता था और खेलते खेलते राजा के पास आने लगा, आने लगा और राजा के पास खेलता था और खेलते खेलते कहता था, अटके घोड़ा चटके घोड़ा, राजा के दरबार में खेलो घोड़ा। ये जो रानी सुनती थी तो सोचती थी कि अरे ये कौन है, ये अटके घोड़ा चटके घोड़ा, राजा के दरबार में खेलो घोड़ा, ये सब कौन है। ऐसा ही करते करते बेचारी ये जो लड़का था वो राजा के पास गया, राजा के पास गया और राजा के जाके बोला कि राजा साहब आप आ, आप हमें कुछ काम दीजिएगा। राजा बोले हाँ काम देंगे, मेरे पास तो काम है, लेकिन जी करता है कि तुम्हें कोई काम नहीं देके और हम तुम्हें अपना घर पुत्र बना के रख ले। बोले कि नहीं राजा साहब, मेरी माँ है, हम आपके पास नहीं रह सकते हैं, आपके पास काम करेंगे लेकिन आपके पास रह नहीं सकते हैं। हमको माँ जो है लकड़ी बेचकर और परवरिश करती है, तो हम आप आपके पास काम करना चाहते हैं। बोले ठीक है, आपको हम काम देंगे, नहीं भी काम रहेगा फिर भी हम काम देंगे। राजा उसको काम दे दिए। ये जो सौतेली माँ थी रक्सिनिया, वो इसको से बहुत प्यार करने लगी। इसको कोशिश में थी कि किसी तरह से हम इसको मार डालें, खा जाएं कि उसका जो है वो निशाना ही खत्म हो जाएगा। ये जो लड़का था वो प्रतिदिन आता था, राजा के पास काम करता था और राजा के पास काम करके और चला जाता था। राजा के पास काम करके चला जाता था वापस माँ के पास, और कुछ ना कुछ लेके जाता था। माँ के माँ जो इसको थी वो बोलती थी बेचारी कि तू कहाँ काम करता है, तो राजा के पास काम करते हैं माँ, हमको एक राजा रखते हैं। वो बोलते थे कि अच्छा ऐसा, तो हाँ। ये जो रसिनिया थी वो धीरे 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 इनका घर पूरा खत्म कर दी। घर जब खत्म कर दी, सब जितना हाथी घोड़ा नौकर चाकर सब खत्म कर दी। एक दिन का बात है कि रसिनिया राजा पे हाथ लगाने लगी खाने को लिए। अब राजा ही बचे थे, कोई नहीं रहा घर में। ये जो बेचारा काम करता था ये भी घर आ गया था माँ के पास, और राजा ही बचे थे खाने को लिए। राजा के मुंह उठा के चली रक्सिनिया खाने को लिए। अभी जो राजा था वो दौड़ल दौड़ते दौड़ते भागने लगे कि अरे हमको तो ये खा जाएगी, सचमुच में ये राक्षसिनी है, अब हम क्या करें। अपना जान बचा के और प्रजा के घर में छुप गए। प्रजा के घर में छुप गए। रसिनिया दौड़ी दौड़ी चल रही थी। प्रजा लोग जो थे आग बबूला लेकर उसको कुल्हाड़ी लेकर और आग जलाकर उसको मतलब डराए और भगा दिए, भगा दिए, भगाए। उसके बाद जब सुबह हो गया, किसी तरह से अपना राजा जान बचा लिए। जब सुबह हुआ तो ये रसिनिया एक सुंदर नारी के रूप में थी। राजा बोले तू राक्षसिनी हो, तू मेरे घर से निकल जाओ। बोले कि नहीं, हम नहीं निकल सकते हैं, हम कैसे निकल जाएंगे आपको कहने से, आपने तो हमें पत्नी बनाकर लाए थे।
और ये जो आया था राजा का जो पुत्र था वो राजा के पास आया काम करने को लिए, तो ये अपने पिता से मिला। पिता से मिला तो इसे पूछे कि आप कौन हैं और मेरे घर काम कैसे करते हैं, आप तो लगता है कि मेरे पुत्र के समान हैं। ये बोले कि मेरी जो माँ है वो माँ मेरी है जंगल में रहती है, मेरे पिताजी मेरे माँ को निकाल दिए थे और हमको माँ वन में बिताती है, वन में बिताती है और वन में ही रह रही है, हम उसी का बेटा हैं, आपके घर काम करते हैं। ये बोले कि तुम्हें हमको जाने देने का मन नहीं करता है। बोले ठीक है कोई बात नहीं, लेकिन हम तो घर अपना ही घर रहेंगे, राजा साहब आपके पास नहीं रह सकते हैं। सारी प्रजा मिलकर इरक्सिनिया को निकाल दिए, निकाल के और जंगल लौटा दिए, जंगल में पहुंचा दिए सारी प्रजा मिलकर और राजा भी सब मिलकर और उसको जंगल में भगा दिए, निकाल दिए और निकाल के घर राजा को घर से हटा दिए। और सारी प्रजा मिलकर कहने लगे राजा साहब अपने रानी को खोज कीजिए, आपकी रानी कहाँ है? अपने रानी को तो निकाल दिए थे, वो बेचारी अच्छी थी तो उसको निकाल दिए घर से और इरक्सिनिया को घर बसाए, अपना रानी को खोजिए, रानी कहाँ गई। सारी प्रजा जब राजा को बोले तो राजा अपना पत्नी को तलाश में लग गए। ये जो लड़का था इसको बोले कि तुम्हारी माँ कहाँ है? बोले हमको माँ से आप, तो ये लड़का जो जा था वो अपने माँ से बोला जाकर कि माँ जो राजा हैं वो तुम्हारे बारे में बार बार पूछते हैं माँ, हम उनसे क्या जवाब देंगे? ये माँ बोली इसको राजा से कह देना कि आप हमारा माँ से आपका कोई ज़रूरत नहीं है, हमको माँ कहाँ है, क्या करती है, क्या खाती है, कैसे रहती है, आपको कोई मतलब नहीं है। ये लड़का वैसा ही जवाब दे दिया। सारे प्रजा मिलके खोजने लगे इस रानी को। खोजते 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 जंगल के पास आए। जंगल में आए तो जंगल में बेचारी एक झोपड़ी में रहती थी और लकड़ी बिन काट के बेचती थी और उससे अपना गुजर बसर करती थी। जब प्रजा इस ऐसे हाल में देखे तो राजा को बोले, राजा साहब आपकी पत्नी जंगल में रहती है और जंगल में गुजर गुजर बसर करती है, ले चलिए रानी को। राजा आए, अपने रानी से क्षमा मांगे। क्षमा मांग के और रानी को और अपने बेटे को घर ले गए और रानी भी बेचारी अपना घर गई और ये रसीनिया जहाँ थी वहीं चली गई। और राजा के घर तो कोई धन संपत्ति नहीं था, सब ये रक्सिनिया खा चुकी थी, क्योंकि इसके घर नहीं नौकर, नहीं काम करने वाला, नहीं तो घोड़ा हाथी कुछ भी नहीं रहा, सिर्फ एक राजा थे तो धन संपत्ति कहाँ रहता, कुछ भी नहीं था। ये जब रानी अपना घर गई तो फिर से धन लक्ष्मी सब कुछ उनके घर में आने लगे और राजा अपने पत्नी के साथ, अपने बच्चे के साथ खुशी जीवन बिताए। जब राजा अपने पत्नी और बच्चे को पा लिए फिर से, तो उनका खुशी वापस आया। रानी घर लौटी और रानी का भी पति मिल गए, पुत्र का भी पिता मिल गए और पति पति का पत्नी और बच्चे, सब परिवार मिलजुल के रहने लगे। गुरु भाई बहना, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। हर हर महादेव, घर घर महादेव।